नमस्कार साथियो एक बार फिर से आपका हमारे यूटूब चैनल खेती विद्मराम पे स्वाक्त है आज हम बात करने वाले हैं मौंग की टोप 5 किसमों के बारे में और जानेंगे उनकी उतपादन वो कितने दिन में पक कर त्यार होती है और भी उनके बारे में जो जो उनकी किसम के बारे में बात करने वाले हैं मौंग की इस किसम का पोधा उन्चाई में करीब 85 cm का होता है इस किसम के दाने आकार में मध्यम और चमकदार होते हैं यह 80-85 दिन में पक कर त्यार हो जाती है और जो परती हेक्टियर 20-22 क्यूंटल पे दावार देती है अब हम दूसरी महत्वपन किसम के बारे में बात करें तो वो है पूसा विसाल यह किसम 70-25 दिन में पक कर त्यार हो जाती है इसको जायद और खरीब दोनों मौसमों में लगा सकते हैं इससे परती हेक्टियर 15-20 क्यूंटल पे दावार मिल सकती है तीसरी महत्वपन किसम है RMG 268 मौंग की य यह सुखे के परती परत्रोदी है इस किसम से आप करीब 20% ज्यादा पे दावार ले सकते हैं अन्य किसमों के तुलना में अगली महत्वपन किसम है SML 668 इस किसम की वुआई जायद और खरीब दोनों मौसमों में होती है इसका तना काफी मजबूत होता है इसकी फलिया 20 क्यूंटल तक प्यदावर ले जा सकती है अब यदि हम अगली महत्वपन किसम के बारें बात करें तो है कल्याणी इस किसम के पौदे सबसे जल्दी पक करतियार होते हैं जो 20 रुपाई के लगबग 50-50 दिन बाद पक करतियार हो जाते हैं इस किसम के पौदों पर कीट और जिवानों जनित रोगों का परभाव का पिकम देखने को मिलता है इसके पौदे सामने उन्चाई के होते हैं जिनका परती हेक्टिर उस्त उतपादन 18-20 क्यूंटल तक पाया जाता है अगली महत्वपन किसम है के 800-1 इस किसम को जायद और ख्रीब दोनों समय की पसल लेने क के लिए त्यार किया गया है इस किसम के पौदे 20 रोपाई के लगभग 65-80 दिन में पकर त्यार हो जाते हैं जिनकी परती हेक्टिर उस्त उतपादन है और 10-15 क्यूंटल के आसपास रहता है तो आज हमने जाना मूंग की टोप 5 एड़ाइटियों के बारे में तो यदि आप कोई वीडियो अच्छा लगा तमारी वीडियो को लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब करे धन्यवाद